नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से भारत समाचार के हमारे इस खास कार्यक्रम में, जो आधारित है सरकार और ब्यूरोक्रेसी की अंदर की खबरों पर। गपशप, चर्चा और कानाफूसी में क्या है इस बार, तो चलिए शुरू करते हैं पावर सेंटर। उत्तर प्रदेश की जो ब्यूरोक्रेसी है वो सबसे बड़ी है देश में और करीब 30 से 33 परसेंट हिस्सा स्टेट कैडर से प्रमोट होकर जाने वाले अफसरों के लिए है। यानी कि जो राज्य सेवा के पीसीएस अधिकारी होते हैं वो प्रमोट होकर आईएएस बनते हैं, वो करीब उसका कोटा एक तिहाई है। ये माना जाता है कि जो डायरेक्ट अफसर आते हैं, अखिल भारतीय सेवा के आते हैं, उनको अवसर ज़्यादा मिलते हैं और वो एकदम युवा अवस्था में ही जिलों में जाकर डीएम बन जाते हैं। लेकिन जो पीसीएस से आईएएस में प्रमोट होते हैं, 25 साल 30 साल का एक लंबा अनुभव होता है उनको, और उनको शासन की बारीकियां, सरकार में, जिले में समस्याएं, एक वो बहुत बृहद स्तर पर अनुभव लेकर अपने साथ चलते हैं। ऐसे ही अनुभव लेकर आगे बढ़ने वाले कुछ अफसर प्रदेश में अपना एक अलग नाम भी करते हैं। आज हम पावर सेंटर में एक ऐसे ही सकारात्मक खबर की और एक ऐसे ही अफसर के शानदार काम की चर्चा से शुरुआत करेंगे जो बलिया के डीएम हैं रविंद्र कुमार। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार में रविंद्र कुमार बलिया के एक ऐसे डीएम बने हैं जिनकी चर्चा उनके सकारात्मक कार्यों को लेकर इन दिनों काफ़ी ज़्यादा है और चीफ सेक्रेटरी के लेवल से भी उनके काम की काफ़ी सराहना हुई है। रविंद्र कुमार शिक्षा के क्षेत्र में बलिया में एक नई पहल करने में जुटे हैं। जिले के जो साहित्य प्रेमी हैं, जो छात्र हैं, जो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए डीएम ने एक ऐसा वातानुकूलित आधुनिक पुस्तकालय बनवाया है जो पूरी तरह से डिजिटल है, कंप्यूटर पर है, इंटरनेट से जुड़ा है और यहाँ पर हर तरह की किताबें उपलब्ध हैं जो बड़े शहरों में जाकर छात्र महंगी महंगी किताबें नहीं खरीद सकते। PCS, IAS, IIT, medical, engineering, इन सब की प्रतियोगिता से जुड़ी हुई किताबें भी डीएम ने इस पुस्तकालय में रखवाई हैं। तो रविंद्र कुमार का यह प्रयास लखनऊ तक अब उसकी चर्चा हुई है। चीफ सेक्रेटरी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में खुले मन से उनकी तारीफ की है और कई सारे ट्वीट भी कर कर प्रदेश भर में इस बात की जानकारी दी है।
बलिया एक बहुत बड़े साहित्यकारों की धरती रही है, सियासत में तो बहुत बड़ा नाम रहा ही है, लेकिन आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, केदारनाथ सिंह, इनके सबके नाम आपने सुने होंगे, जो साहित्य की जगत के बहुत बड़े सितारे हुए। रविंद्र कुमार जो है कन्नौज में भी डीएम रहे हैं, उन्नाव में डीएम रहे हैं और उसके बाद वो बलिया के जिलाधिकारी बने हैं। वो खाली पुस्तकालय, शिक्षा, लोगों में जागरूकता तक ही सीमित नहीं है। जब वो उन्नाव में तैनात थे तो एक बहुत बड़ी समस्या पराली जलाने की आती थी, हर साल आती थी। तो डीएम ने कहा कि किसान पराली अपने खेत में न जलावें, वो ट्रैक्टर टाली पे लाद के लाएं, उनके बदले में उनको हम फ्री खाद देंगे। पराली के बदले खाद योजना उनकी योगी की सरकार में एक बार बहुत चर्चित हुई है और वो उसको बहुत सराहना भी मिली थी और कहा जाए तो वो एक रोल मॉडल पूरे उत्तर प्रदेश में उन्नाव मॉडल बना था। लेकिन उनके हटने के बाद वो प्रक्रिया थोड़ी धीमी पड़ी। अब उन्होंने बलिया में भी ये सिस्टम शुरू किया है। मुख्यमंत्री YogiAdityanath की जो पहल है उसको रविंद्र कुमार ने गौशालाओं को लेकर भी समझा है। अब उनकी नज़र गौशालाओं पर है, जिसको वो सुरभि के नाम से एक अभियान चला रहे हैं कि जहां गौशालाओं में जो छुट्टा पशु हैं, जो आते हैं जानवर, उनको रखने के लिए उनके इलाज, खाने पीने, चारे की अच्छी व्यवस्था की जाए। सुरभि के नाम से गौ आश्रय स्थल एक वो नया विकसित कर रहे हैं। कुछ नए अभिनव प्रयोग हो रहे हैं। उत्तर प्रदेश के बॉर्डर के एक ज़िले में छोटी छोटी कोशिशें हो रही हैं, वो प्रदेश में अपनी एक अलग पहचान बना रही हैं, आकर्षण का केंद्र है वो। और ये कहा जाए तो ये योजनाएं अगर प्रदेश में और ज़िलों में भी लागू हो तो निश्चित ही जनता को बेहद फायदा भी देंगी, सरकार की मंशा के अनुरूप भी हैं। लेकिन ये देखना होगा कि इस तरह की कोशिशों को सरकार कब अभियान के रूप में लेती है। हालांकि समय-समय पर मुख्यमंत्री और चीफ सेक्रेटरी ऐसी कोशिशों की सराहना करते हैं और विभिन्न जिलों के डीएम से उनके सामने उदाहरण पेश करते हैं कि इन जिलों से आप इस चीज़ को ले सकते हैं। ये एक रोल मॉडल बनता जाता है। रविंद्र कुमार की जितनी तारीफ की जाए कम है। स्टेट कैडर का एक अफसर अपने काम से उत्तर प्रदेश की सरकार की कोशिशों में चार चांद लगा रहा है। वो अपने काम से नाम तो कमा रहा है, साथ ही अपने कैडर को भी विशिष्टता हासिल करता है, उसको एक ताकत देता है कि डायरेक्ट सेवा के साथ साथ राज्य स्तर की सेवा के अफसर ईमानदारी से और बेहतरीन और सरकार की सोच के आगे जाकर कुछ अच्छे और नए प्रयोग भी करने में सक्षम हैं। उनके पास भी आइडिया है और वो करके दिखा सकते हैं। उत्तर प्रदेश में सरकार के कामकाज को लेकर, अफसरों को लेकर कई बार काफ़ी आलोचनाएं होती हैं, लेकिन।